Hello Esaralites, this is Praveen Kumar and I welcome you all to the India's best online and offline learning platform that is esaral. तो बच्चों आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो चैप्टर है क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट। ये चैप्टर बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में कई सारे क्वेश्चंस इस चैप्टर से आते हैं। इस चैप्टर में क्या है, कौन-कौन से कॉन्सेप्ट है और किनको हमें ध्यान से पढ़ना है, ये इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। कहां कहां से क्वेश्चंस बन सकते हैं, किस टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं, ये भी हम इस चैप्टर के जो अंडरस्टैंडिंग है, इस चैप्टर का जो बेसिक क्रस्ट है, वो सब इस वीडियो में हम समझेंगे। तो बच्चों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं, esaral ही एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म है जो बेस्ट विजुअलाइजेशन वाले वीडियो लेक्चर्स आप लोगों को प्रोवाइड करता है, जो इजीली अंडरस्टैंडेबल होते हैं, कॉन्सेप्ट को विजुअलाइज करा देते हैं, आसानी से डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट को भी सिंपल बना देते हैं। तो बच्चों ऐसे ही वीडियो लेक्चर्स देखने के लिए, ऐसे ही कोर्स का पार्ट बनने के लिए आप esaral को एक्सप्लोर कर सकते हैं और एनरोल कर सकते हैं esaral के शौर्य कोर्स में, जेई वज्र कोर्स में, ऐसे नीट वज्र कोर्स में। तो बच्चों आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर को पढ़ने की पहली बात तो जरूरत क्यों पड़ी, क्या होता है क्रॉप प्रोडक्शन, क्या होता है प्रोडक्शन और फिर उसका मैनेजमेंट। तो बच्चों एक बात बताना चाहूंगा मैं आपको, आप, मैं और सब इस अर्थ पर जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, यानी जितने भी जीव हैं, वो सारे के सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म की अपनी एक एनर्जी नीड होती है। Because हम कई सारे लाइफ प्रोसेसेस परफॉर्म करते हैं, हम चलते हैं, फिजिकल एक्टिविटीज करते हैं, कुछ हमारी बॉडी के अंदर केमिकल एक्टिविटीज होती है, कुछ हमारी बॉडी के इंटरनल प्रोसेसेस होते हैं, जैसे ग्रोथ हो गया, जैसे कि रिप्रोडक्शन हो गया, जैसे कि एक्सक्रीशन, इजेशन, रेस्पिरेशन, न्यूट्रिशन, मतलब डाइजेशन। तो ये जो सारे प्रोसेस है, चाहे वो फिजिकल प्रोसेसेस हैं, चाहे वो इंटरनल प्रोसेस है, चाहे वो एक्सटर्नल प्रोसेसेस हैं, इन सबको कंप्लीट करने के लिए हमारी बॉडी को एनर्जी की जरूरत पड़ती है। और वो एनर्जी कहां से मिलती है? वो एनर्जी हमें मिलती है फूड से। अब ये फूड कहां से आता है? फूड के लिए हमारे पास दो प्रकार के ऑप्शंस हैं, या तो हम क्रॉप्स पर डिपेंडेंट हैं, या हम, या पर हम जनरली क्रॉप्स नहीं बोलूंगा मैं, या तो हम प्लांट्स पर डिपेंडेंट है या फिर हम एनिमल्स पर डिपेंडेंट है। तो आज इस चैप्टर में मैं उन प्लांट्स के बारे में बात करूंगा जिन प्लांट्स पर हमारी फूड हैबिट्स और फूड नीड्स जो है बहुत ज्यादा डिपेंडेंट है और उनको हम क्रॉप बोलते हैं। तो आप सब लोग यहां पर ध्यान से देखेंगे कि ऑल द लिविंग ऑर्गेनिज्म जो क्या करते हैं, अपने लाइफ प्रोसेसेस को मेंटेन करने के लिए फूड की उनको जरूरत होती है। जैसे लाइफ प्रोसेस में इन्वॉल्व है digestion, respiration, excretion and all these activities. Plants जो है वो अपना फूड खुद बना लेते हैं, लेकिन एनिमल्स नहीं बना पाते बेचारे। तो एनिमल्स डिपेंड करते हैं प्लांट्स पर या फिर किसी दूसरे एनिमल पर।
और ये जो फूड प्रोवाइड करने के लिए लार्ज पॉपुलेशन के लिए, क्योंकि बहुत ज्यादा लार्ज पॉपुलेशन है हमारे, अ, इस कॉन्टिनेंट पर और इवन बोल सकते हैं ग्लोब पर बहुत सारे लोग हैं, तो इनकी फूड नीड्स को कंप्लीट करने के लिए ही हम क्रॉप्स की हमें जरूरत है, हमें फूड रिसोर्सेज की जरूरत है। तो वो जो क्रॉप्स की जरूरत है, तो सबसे पहली बात उस क्रॉप का लार्ज प्रोडक्शन भी होना चाहिए, क्योंकि बहुत ज्यादा डिमांड है, बहुत सारे आदमी उनको बहुत सारा अनाज खिलाना है, बहुत सारी क्रॉप्स की जरूरत है। तो उन क्रॉप्स के प्रोडक्शन के साथ साथ उन क्रॉप्स का मैनेजमेंट बहुत जरूरी है, ताकि हर एक इंसान की फूड नीड जो है, हर एक इंसान की नेसेसरी, अ, फूड नीड जो है वो कंप्लीट हो पाए। अब आते हैं हम क्रॉप पर कि ये सर एक क्रॉप क्या है। क्रॉप क्या है भाई? प्लांट्स तो जानते हो ना तुम, जैसे एक प्लांट यहां हो गया, एक प्लांट वहां हो गया, एक प्लांट वहां हो गया, तो वो एक तरीके का गार्डन कहलाता है। जिसमें गार्डन का मतलब क्या हो गया, जिसमें कई प्रकार के प्लांट होंगे, डिफरेंट डिफरेंट डिस्टेंसेस पर होंगे, अलग-अलग टाइप के भी हो सकते हैं। लेकिन क्रॉप कैसे, फिर उन प्लांट्स को क्रॉप कब बोलेंगे हम? उन प्लांट्स को क्रॉप तब बोलेंगे जब एक लार्ज स्केल पर, यानी एक लार्ज एरिया में एक ही टाइप के प्लांट उगाए जाएं, एक लार्ज स्केल पर एक ही टाइप के प्लांट्स को उगाया जाए, तो ऐसे सिस्टम को हम क्रॉप कहते हैं। तो when the same kind of plants are grown at one place on a large scale, it is called a crop. क्या बोलते हैं इसको? क्रॉप बोलते हैं। अब बहुत सारी क्रॉप्स है जो उगाई जाती है, जैसे कुछ वेजिटेबल्स है, जैसे सीरियल्स है, जैसे फ्रूट्स है, और भी कई सारी क्रॉप्स है जो उगाई जाती है। इनमें कुछ इनके, अ, लाइफ जो स्पैन होता है इन क्रॉप्स का, इनके लिए जो अप्रोप्रिएट कंडीशंस होती है, उन कंडीशंस के हिसाब से हमने इनको क्या कर रखा है, दो कैटेगरीज में क्लासिफाई कर रखा है। First one is kharif crop, दूसरी है रबी की क्रॉप, ठीक है ना, खरीफ और रबी क्रॉप। अब जैसे मैं एक बात आपको बता देता हूं, मान लो पोलर बियर को आप हमारे राजस्थान में लेकर आ गए। पोलर बियर यानी एक ऐसा भालू या ऐसा बियर जो पोल्स पर मिलता है, जहां पर बहुत ज्यादा बर्फ होती है, ग्लेशियर्स होते हैं, तो ऐसे ग्लेशियर में सर्वाइव करने वाला जो बियर है उसको आप राजस्थान की एकदम चिलचिलाती गर्मी में, बिल्कुल हॉट क्लाइमेट में अगर लाकर रख दोगे तो पोलर बियर दुआ मांगेगा, क्योंकि वो इन एनवायरमेंटल कंडीशंस में जो है अपनी लाइफ को सस्टेन नहीं कर सकता। उसकी लाइफ को सस्टेन करने के लिए, बिकॉज एक स्पेसिफिक टाइप का वो बियर है, उसकी लाइफ को सस्टेन करने के लिए एक स्पेसिफिक क्लाइमेट चाहिए, स्पेसिफिक रिसोर्सेज चाहिए जिसमें स्पेसिफिक टाइप का कोई फूड नीड्स हो सकती है, न्यूट्रिएंट्स नीड हो सकती है, क्लाइमेटिकल कंडीशंस हो सकती है, जो राजस्थान में प्रोवाइड नहीं हो सकती।
ऐसे ही जो क्रॉप्स है उनको भी उगने के लिए और अच्छी ग्रोथ के लिए specific environment, specific climate, specific type of soil जो है आवश्यक होती है, उसकी जरूरत होती है। तो उन्हीं के बेसिस पर हमने इनको दो टाइप्स की क्रॉप्स में क्लासिफाई किया है, खरीफ और रबी। खरीफ क्रॉप की अगर मैं बात करूं तो खरीफ क्रॉप्स वो क्रॉप्स होती है जिनको हम रेनी सीजन में उगाते हैं, यानी they are sown in rainy season. Rainy season में क्यों उगाते हैं? क्योंकि इनकी वाटर की नीड्स ज्यादा होती है, क्योंकि इनके उगने से इनके हार्वेस्टिंग तक, यानी इनके सोइंग से इनकी हार्वेस्टिंग का जो क्लाइमेटिकल कंडीशंस इनके लिए रिक्वायर्ड होती है वो रेनी सीजन में ही आ, मिल सकती हैं। इसलिए ये जो फसलें हैं, ये जो क्रॉप्स हैं, ये इसी पर्टिकुलर सीजन में अच्छे से ग्रो करती हैं। क्या हम, आप लोगों के दिमाग में आएगा कि क्या सर जो खरीफ वाली फसल है उसको रेनी सीजन की जगह विंटर सीजन में नहीं उगा सकते? उगा सकते हैं। उसको artificial climatical condition, artificial nutrients, artificial जो भी रिक्वायरमेंट होती है वो प्रोवाइड करके आप उगा सकते हैं। लेकिन सारा कुछ तो आर्टिफिशियल नहीं कर सकते ना, तो हम नेचुरली जो हमको प्रोवाइडेड है उसके हिसाब से जो क्रॉप्स होती है उनको उगाते, ग्रो करते हैं। तो the rainy season in the India is generally from June month to September month, यानी जून मंथ से, जैसे आप जानते हैं जैसे ही समर एंड पर आती है, जब बहुत ज्यादा गर्मी हो जाती है, गर्मी का एंड जब आ रहा होता है, उसके बाद से आपका क्लाइमेटिकल कंडीशन चेंज होती है और रेनी सीजन स्टार्ट हो जाता है। और वो मंथ होता है जून का, यानी जून एंड से सितंबर तक जो है आपका रेनी सीजन चालू हो जाता है। तो इस दौरान जो है खरीफ की क्रॉप्स जो होती है वो उगाई जाती है, बिकॉज ये बेस्ट सूटेबल क्लाइमेटिकल कंडीशन है। इसके एग्जाम्पल क्या है, जैसे पेडी है, मेज है, सोयाबीन है, ग्राउंड नट है, कॉटन है, और ऐसे और भी कई एग्जाम्पल्स हैं जो खरीफ की फसल या खरीफ क्रॉप्स कहलाते हैं। ऐसी दूसरी क्रॉप्स होती है रबी क्रॉप्स। ये वो क्रॉप्स हैं जिनको हम विंटर सीजन में ग्रो करते हैं। विंटर सीजन, विंटर सीजन में ग्रो करने का एकमात्र इनका कारण यह है कि इनको जो क्लाइमेटिकल कंडीशन चाहिए होती है वो कैसी चाहिए होती है, वो ड्राई चाहिए होती है, लो टेम्परेचर वाली चाहिए होती है और बहुत ज्यादा वाटर की रिक्वायरमेंट इनकी नहीं होती। तो ऐसी जो क्रॉप्स है उनको हम विंटर सीजन में यहां पर उगाते हैं। जैसे कि the crops which are grown in the winter season are called rabi crop. Their time period is generally from October to the March. आप जानते हैं अक्टूबर से हमारी सर्दियां स्टार्ट हो जाती हैं और नवंबर दिसंबर में बहुत ज्यादा होती है और मार्च तक आते आते फिर वो समर स्टार्ट हो जाता है। तो समर के टाइम पर क्या होता है, जब गर्मी पड़ने लगती है, जब हॉट क्लाइमेटिकल कंडीशंस होती है, तब तक ये बिल्कुल पककर तैयार हो जाती है, तब इनकी हार्वेस्टिंग होती है। फिर तो मार्च में लगभग इनकी हार्वेस्टिंग शुरू हो जाती है और इनकी ग्रोथ जो है ड्यूरिंग द विंटर सीजन होती है। तो इसके एग्जाम्पल्स है वीट है, ग्राम है, पी है, मस्टर्ड है, लिनसीड है, ये कई सारे इसके एग्जाम्पल्स हैं जो रबी क्रॉप्स कहलाते हैं क्योंकि इनको विंटर सीजन में हम ग्रो करते हैं।
अब हम थोड़ा आगे चलें कि क्रॉप जो होती है उस क्रॉप का पूरा लाइफ प्रोसेस जो होता है, यानी जब वो एक सीड होता है उस सीड से एक अनदर सीड, यानी कि जब आप हार्वेस्ट कर कर उसका नया सीड उससे जनरेट कर देते हैं, उसके बीच में क्या-क्या एक्टिविटीज होती हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा तो सबसे पहले सॉइल को प्रिपेयर किया जाता है, यानी जिस सॉइल में इन सीड्स को ग्रो करना है that soil should be prepared, उसको प्रिपेयर किया जाता है। फिर उसके बाद उसमें बीज डाला जाता है। तो जब हम सीड उसमें इंप्लांट करते हैं that, uh, process is known as sowing, ठीक है। फिर उस सीड को इंप्लांट हो गया साहब सॉइल में। अब सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज करनी है। फर्टिलिटी का मतलब क्या है कि सॉइल के अंदर जिस सीड को आपने ग्रो कराना चाहा है उसके अकॉर्डिंगली उसमें न्यूट्रिएंट्स ऐड करना, उसके रिक्वायरमेंट के हिसाब से उस सॉइल की कंडीशंस को मैनिपुलेट करना, वो कहलाता है क्या, उसके अंदर मैन्यूअर और फर्टिलाइजर्स ऐड करना। और वही ये मैन्यूअर और फर्टिलाइजर्स ही उसको क्या करते हैं, उसकी फर्टिलिटी को इंप्रूव करते हैं ताकि वो जो भी क्रॉप आप उसमें ग्रो कर रहे हैं वो बेस्ट यील्ड दे, ठीक है। तो फिर क्या करेंगे अपन ने, जब उसमें बीज इंप्लांट कर दिए, सीड इंप्लांट कर दिए, तो अब उनमें मैन्यूअर और फर्टिलाइजर्स डालेंगे ताकि वो अच्छे से उसको न्यूट्रिएंट्स मिले और अच्छे से ग्रो हो। फिर हर क्रॉप की एक बेसिक नीड है वाटर। वाटर की नीड हर एक क्रॉप को होती है, तो वो वाटर क्यों नीड होती है उसके बारे में आगे हम चर्चा करेंगे। तो उसके लिए इरिगेशन है, फिर वीड से प्रोटेक्ट करना होता है क्योंकि बहुत सारी अनवांटेड वीड्स जो हैं उसमें ग्रो हो जाती है किसी भी फील्ड में, तो उनको, उनको खत्म करना क्योंकि वो फाइट करती है न्यूट्रिएंट्स के लिए उस मेजर मेन क्रॉप से। फिर उसकी हार्वेस्टिंग, हार्वेस्टिंग के बाद स्टोरेज, तो ये काफी सारी एक्टिविटीज होती है जिनको एक एक करके हम पढ़ेंगे। सबसे पहले मैं सॉइल की प्रिपरेशन के बारे में बात करूं तो ट्रेडिशनली बहुत पहले की अगर हम बात करें तो बहुत पहले के जमाने में क्या हुआ करता था, बेलों से यानी ऑक्स जो होते हैं उनकी हेल्प से हम पूरी प्लॉगिंग करते हैं। प्लॉगिंग का मतलब क्या है कि, अ, गर्मी के सीजन में जो मिट्टी पक चुकी है, इन से बहुत सारी सनलाइट होती है तो उसके अंदर से मॉइस्चर को भी निकाल लिया जाता है। भाई सनलाइट होगी, गर्मी का पूरा सीजन होता है, जब फसल मार्च में, अ, जो रबी की फसल है, रबी की क्रॉप है, वो खत्म हो चुकी है, उसको हार्वेस्ट करके घर पे स्टोर कर दिया गया, ठीक है। नेक्स्ट जो होगी वो कब, अ, उगाई जाएगी, जून में। तो अप्रैल मई, ये जो दो महीने का गैप आता है, इस दो महीने की गैप में बहुत ज्यादा गर्मी होती है, तो इस हॉट क्लाइमेट के अंदर उसका मॉइस्चर जो है वो उड़ जाता है, ऊपर से उसकी सॉइल जो है ड्राई हो जाती है और हार्ड हो जाती है। अब ऐसी ड्राई और हार्ड सॉइल के अंदर किसी क्रॉप को उगाना बहुत ही मुश्किल है। क्यों मुश्किल है? क्योंकि क्रॉप को सबसे पहली बात तो मॉइस्चर कंडीशन चाहिए, दूसरी बात उसको जो सॉइल चाहिए वो वेल प्रिपेयर्ड चाहिए। वेल प्रिपेयर्ड मतलब वो पोरस हो ताकि उसमें से वेंटिलेशन हो सके प्रॉपरली।
उसमें से जो दूसरी न्यूट्रिएंट्स की डिमांड है वो फुलफिल हो सके, तो इसलिए सॉइल को प्रिपेयर किया जाता है। तो जो हॉट और ड्राई हो चुकी हुई सॉइल, जो हार्ड सॉइल होती है, उसको हम प्लो की हेल्प से पहले प्रिपेयर करते हैं, उसको बारीक बारीक तोड़ देते हैं, उसमें पानी डालते हैं जिससे वो गीली हो जाती है। गीली होने के बाद थोड़ा मॉइस्चर जब रहता है तब हम प्लो से उसको बिल्कुल प्रिपेयर कर लेते हैं, उसको सॉइल को प्रिपेयर कर लेते हैं। आजकल जो नए मेथड्स है प्रिपरेशन ऑफ सॉइल के, वो आप जान, जानते हैं। यहाँ पर जो ट्रैक्टर है, इस ट्रैक्टर की हेल्प से हम उसको प्लो करते हैं, ट्रैक्टर की हेल्प से सॉइल को प्रिपेयर करते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टास्क होता है कि सॉइल को प्रिपेयर करो, उसको लूजन करो। लूजन मतलब उसको बहुत टाइट और हार्ड मत बनाओ, उसको बिल्कुल एकदम फ्लक्चुएटिंग और लूजन सॉइल बना दो, ताकि वो इजीली उसके अंदर रेस्पायर कर सके प्लांट के सीड्स, ठीक है ना। तो the loose soil allow the roots to penetrate, क्योंकि अगर सीड आप उसमें डाल रहे हो तो अगर हार्ड सॉइल है तो उसकी रूट्स पेनिट्रेट नहीं कर पाएगी, पेनिट्रेट नहीं कर पाएगी तो वो उसके लिए जो रिक्वायर्ड न्यूट्रिएंट्स हैं वो कैसे ले पाएगी, ब्रीद नहीं कर पाएगी, ठीक है। तो बहुत नीचे जाना रूट्स का बहुत जरूरी है और उसके लिए सॉइल को लूजन करना बहुत जरूरी है। तो loosen soil help in the growth of the earthworms and microbes present in the soil. ये माइक्रोब्स और अर्थवॉर्म क्या करते हैं, ये जब, जब सॉइल के अंदर जनरेट हो जाते हैं लूजन सॉइल के अंदर, तो ये क्या करते हैं, प्लांट की ग्रोथ में बहुत हेल्प करते हैं, क्योंकि ये खुद भी न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं। इनके जो वेस्ट होते हैं वो वेस्ट भी एज अ न्यूट्रिएंट्स काम करते हैं, as a fertiliser and a manual manure काम करते हैं। तो the process of loosening and turning of the soil is called tilling और प्लोइंग। ये हम अभी मॉडर्न सिस्टम से जब करते हैं इसको टिलिंग बोलते हैं, पहले हम इसको प्लॉगिंग बोलते थे। अब दूसरा जो प्रोसेस आता है वो होता है सोइंग। सोइंग के लिए हमें सबसे पहले एक सीड चाहिए और प्रिपेयर्ड सॉइल चाहिए। तो वो सीड जो है वो बेस्ट क्वालिटी का हो, ये भी इंश्योर करना जरूरी है। तो सीड की बेस्ट क्वालिटी इंश्योर कैसे होती है बच्चों, हम हर एक सीड को वाटर में डाल के देखते हैं, यानी वाटर में बहुत सारे सीड्स हमने डाल दिए हैं, उनमें से कुछ सीड जो है वो फ्लोट करने लगेंगे। फ्लोट करने का मतलब क्या है कि वो सीड जो है अंदर से खोखले हो चुके, होलो हो चुके हैं, इसलिए उनकी डेंसिटी कम हो गई और वाटर पर तैर रहे हैं। तो जो होलो सीड्स होंगे क्या वो अच्छी यील्ड दे पाएंगे? नहीं, तो उनको रिमूव कर लेंगे। और जो सीड्स वाटर में डूब चुके हैं वो सीड्स बेस्ट सीड होंगे और उनको फिर हम आगे जाके जो प्रिपेयर्ड सॉइल है उसमें इंप्लांट कर देंगे। और वो इंप्लांटेशन का जो प्रोसेस है that is known as sowing. Sowing के भी कई मेथड होते हैं, जैसे कि पहला ट्रेडिशनल मेथड होता था जिसमें एक प्लो होता था, जिसमें एक ऐसा कुप्पा टाइप निकलता रहता था, फनल टाइप, उस फनल में हम सीड डालते थे, उसमें से दो पाइप्स निकलती हैं और फिर जो हल्का वो ऐसा वाला जो एकदम पेना पार्ट होता है जिसको बोलते हैं अपन शार्प एज, वो शार्प एंड जो होता है वो जमीन में अंदर धंस जाता है। तो उस शार्प एंड के वहां पर जाकर वो पाइप जो है सीड को छोड़ते जाते हैं, जिससे क्या होता है वो सीड सॉइल के अंदर दबता जाता है और एक डेप्थ में दबता है।
तो ये पुराना मेथड था। तो sowing is the process of planting the seed into the soil. The seeds are sowed in the soil that is loosened. मैंने बोला था कि प्रिपेयर्ड सॉइल में ही ऐसा काम किया जाएगा, जो लूज की जा चुकी है कल्टीवेटर द्वारा या प्लो द्वारा, उसमें ही किया जाएगा। Quality of seed is an important factor that that determine the crop of yield, yield of crop. क्योंकि क्वालिटी वाला सीड नहीं रहेगा तो आपकी फसल, आपकी क्रॉप जो है कम यील्ड देगी। तो सिलेक्शन किसके बेस पर करेंगे अपन? वाटर में उन सीड्स को डाल देंगे, जो सिंक करेंगे वो बेस्ट, बेस्ट सीड है और जो फ्लोट करेंगे वो बेकार सीड है, उनका यूज नहीं करेंगे। सोइंग के ट्रेडिशनल टूल्स आप जानते हैं, आजकल तो बहुत सारी मशीनरी आ चुकी है। पहले इसी प्रकार के प्लो पर फनल टाइप का ये सिस्टम होता था जिसमें आप सीड डालते थे, उससे ट्यूब्स निकलती थी और ट्यूब्स उसके अंदर मिट्टी के अंदर इनको डाल देते थे, ठीक है। ऐसे ही अब आजकल तो नई, अ, जो है सीड ड्रिल आ चुकी है जो ट्रैक्टर से चलती है और ट्रैक्टर इसको क्या करता है, इवनली बिल्कुल प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट कर देता है सीड्स को, ताकि हर जगह एक इवन, ए, जो है एक सही मात्रा में सीड पहुँच जाए, ताकि एक बेस्ट क्रॉप यील्ड हमें मिल सके। अब नेक्स्ट मेथड है कि मैन्योर और फर्टिलाइजर इसको डा-, डाला जाए, क्योंकि इसको अब सीड पहुँच चुका है, सीड की ग्रोथ के लिए इसको प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स की जरूरत हो। पहले के जमाने में मैन्योर बहुत यूज किया जाता था क्योंकि ये एक बायोडिग्रेडेबल वेस्ट से बना हुआ प्रोडक्ट है जो घर में बन जाता है, बहुत कम लागत में बन जाता है, ठीक है, लो कॉस्ट मटेरियल है, और ये सॉइल की लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स बहुत ज्यादा होते हैं इसके, ठीक है ना। यानी सॉइल के साथ जब मैन्योर को ऐड करोगे तो इसकी फर्टिलिटी में जो लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स आएँगे वो फर्टिलाइजर के साथ नहीं आ सकते। तो manure and fertilizers are the substances that are added to the soil to increase their fertility, यानी उस सॉइल की फर्टिलिटी इंक्रीज करने के लिए इनको इस्तेमाल किया जाता है। तो वाइल मैन्योर जो होते हैं that are prepared from the या made by the decomposition of organic substances, जैसे घर में फल सब्जियाँ और दूसरे, अ, डिग्रेडेबल वेस्ट होते हैं उनसे ये बनाया जाता है, जबकि फर्टिलाइजर जो है वो इनऑर्गेनिक केमिकल से बनते हैं, जैसे यूरिया हो गया, जैसे सल्फेट हो गया, इन सबसे बनते हैं आपके दूसरे इनऑर्गेनिक फर्टिलाइजर जिनको हम बोलते हैं इनऑर्गेनिक केमिकल्स। इन दोनों में डिफरेंस यहाँ पर लिखा हुआ है, ये जो इजीली बनाए जा सकते हैं एनिमल और प्लांट वेस्ट से, और ये केमिकल से बनाए जाएँगे, ठीक है ना। They are, they are, they are made in the factories in the well defined manner, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे तो मैन्योर जो होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं, उनका कोई नुकसान नहीं होता, फुली नेचुरल है, ठीक है। लेकिन फर्टिलाइजर्स के साइड इफेक्ट्स भी होते हैं, ठीक है। ये it is good for the long term soil fertility, यानी सॉइल की जो फर्टिलिटी उसको लंबे समय तक बनाए रखने में मैन्योर बहुत हेल्प करते हैं, जबकि फर्टिलाइजर्स जो है टेम्परेरी फर्टिलिटी ऐड करते हैं, बहुत लंबे समय के लिए फर्टिलिटी ऐड नहीं कर पाते हैं। ये not effective as the fertilizer, ये फर्टिलाइजर जितना इफेक्टिव नहीं होता। मैन्योर क्यों नहीं होता? क्योंकि इसकी फर्टिलिटी इंक्रीज करने की जो पावर है वो क्विक नहीं है। कैसी नहीं? क्विक नहीं है।
इसकी फर्टिलिटी इंक्रीज करने की पावर बहुत ज्यादा है लेकिन क्विक नहीं है, और फर्टिलाइजर की क्विक होती है, बहुत ज्यादा नहीं होती है। तो बहुत क्विकली अगर फर्टिलिटी इंक्रीज करनी है तो फिर फर्टिलाइजर का इस्तेमाल लोग करते हैं। It is very cheap, manure बहुत चीप होते हैं और ये लोग बहुत कॉस्टली इनको बेचते हैं क्योंकि इनमें कई सारी कॉस्ट ऐड होती है। अब नेक्स्ट प्रोसेस आता है हमारा कि इसके अंदर मैन्योर ऐड हो चुके हैं, फर्टिलाइजर ऐड हो चुके हैं, अब इसकी जो वाटर की जरूरत होती है उसको कैसे पूरा किया जाए। तो उसको पूरा करने के लिए हम एक प्रोसेस का इस्तेमाल करते हैं जिसको इरिगेशन बोलते हैं। पहले के लोग क्या करते थे, कुएं में से पानी निकालकर ऐसे डाला करते थे। आपने देखा होगा रस्सी से पानी खींचते थे, कुएं से पानी निकालते थे और ऐसे डालते थे और वो फसल में चला जाता था। ये पूरा ट्रेडिशनल मेथड है, ठीक है ना। तो वाटर के बहुत इंपॉर्टेंट रिसोर्स हैं किसके लिए, प्लांट की ग्रोथ के लिए, क्योंकि वाटर के जरिए ही जो न्यूट्रिएंट सॉइल के अंदर है वो वाटर के अंदर रिंस, जो वो किसके अंदर, प्लांट के अंदर रिंस कर जाएंगे और प्लांट के अंदर जाएगा, और जब प्लांट के अंदर जाएगा वो न्यूट्रिएंट तो, तो ही तो प्लांट ग्रो करेगा, है कि नहीं। तो भैया ये जो प्लांट के अंदर जाते हैं न्यूट्रिएंट से किसकी हेल्प से जाते हैं, वाटर की हेल्प से। तो अब ये वाटर के हमारे पास सोर्सेज क्या क्या है? वाटर के सोर्सेज है भैया वेल्स, यानी जो पुराने जमा-, जमाने में कुएं हुआ करते थे वो वाटर के रिसोर्सेज हैं। ट्यूबवेल्स होती है, तालाब होते हैं, झीलें होती है, लेक्स जिनको हम बोलते हैं, रिवर्स होती है, डैम्स होते हैं, कैनाल्स होती है, ये सारे जो है वाटर के रिसोर्सेज हैं। और इन वाटर के रिसोर्सेज से ही वाटर को हम कहां पर पहुंचाते हैं, क्रॉप के पास पहुंचाएंगे। कुछ ट्रेडिशनल मेथड्स है जैसे आप जानते हैं, मोट हो गया, इसको मोट बोलते हैं अपन, ये राहट हो गया, ये ढेकली हो गया, एक ये चैन पुलिंग हो गया। तो ये कई सारे पुराने मेथड्स हैं जिनका इस्तेमाल करके हम पहले जो क्रॉप होती थी उसको वाटर या इरिगेट किया करते थे। नए मेथड्स हैं जिनमें हम देख सकते हैं स्प्रिंकलर हो गया, स्प्रिंकलर सिस्टम, इसके अंदर एक सबमर्सिबल पंप लगाया जाता है, वो पंप प्रेशर के साथ पानी को भेजता है और यहाँ पर एक, अ, टॉप पर एक स्प्रिंकलर लगा होता है जो उस पानी को स्प्रिंकल्स में कन्वर्ट करके, अ, नोजल की हेल्प से फसल तक, क्रॉप तक पहुंचाता है। ऐसे ड्रिप इरिगेशन होता है। ड्रिप इरिगेशन में क्या होता है, ऐसे पाइप बिछे होते हैं और उन पाइप्स में पानी जाता है मोटर की हेल्प से, और उन पाइप्स में छेद होते हैं, तो वो छेद में से थोड़ा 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 ड्रिप ड्रिप करके वो इन प्लांट्स के आसपास चला जाता है। क्योंकि इसमें क्या होता है, बहुत ज्यादा वाटर का लॉस नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि जब आप ऐसे ही खुले में वाटर दोगे उसको तो पानी बहकर बाहर निकल जाएगा, जितनी आवश्यकता है उतना पानी तो कंज्यूम कर लेगा, लेकिन बाकी पानी वेस्ट बाहर बहुत हो जाएगा। ड्रिप से और स्प्रिंकलर से बहुत ज्यादा वेस्टेज पानी का नहीं होता है, जो कि मॉडर्न टेक्नोलॉजीज हैं आजकल यूज की जा रही है।
फिर आता है वीड्स। वीड क्या होते हैं साहब? आप में से कई सारे बच्चे वीड नहीं समझते होंगे। वीड भी एक तरीके का प्लांट ही है, कीड़ा नहीं है ये, ये इंसेक्ट नहीं है, ये वीड है, प्लांट है। जैसे अब हमारी जो क्रॉप है, ये मेजर क्रॉप के प्लांट्स हो गए, उसके साथ ये छोटे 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 जो बहुत सारा उगा हुआ है, ये वीड है। अब वीड से हमारी क्रॉप को दिक्कत क्या है? हमारी क्रॉप को दिक्कत यह है कि सॉइल के अंदर एक स्पेसिफिक अमाउंट में ही न्यूट्रिएंट्स होते हैं, स्पेसिफिक अमाउंट में ही आप वाटर दे सकते हैं। अब हम तो देना चाहते हैं हमारी जो मेजर क्रॉप है उसके लिए, मान लो मस्टर्ड की खेती हम कर रहे हैं और मस्टर्ड के साथ साथ कुछ ऐसी छोटी छोटी ग्रासेस जो है वो उग चुकी हैं। अब हम ग्रासेस को हमारा आउटपुट प्रोडक्ट बनाएंगे क्या नहीं? हमें तो मस्टर्ड की खेती कर रहे हैं तो हमें तो मस्टर्ड चाहिए, ग्रास थोड़ी चाहिए। तो हम जितने भी रिसोर्सेज देंगे, चाहे हम पानी दे रहे हैं, चाहे मैन्योर, चाहे फर्टिलाइजर, चाहे कुछ भी हम एक्टिविटी वहां पर कर रहे हैं, वो किसके लिए कर रहे हैं? क्योंकि हमारी जो मेजर क्रॉप मस्टर्ड की क्रॉप है वो अच्छी से अच्छी यील्ड दे सके। और उस, उस जो भी रिसोर्सेज हम उस क्रॉप को प्रोवाइड कर रहे हैं, उस रिसोर्सेज में कौन बीच बीच में अपना हिस्सा खींचता जा रहा है, यानी मस्टर्ड का हिस्सा खींच रहा है कौन? ग्रास। क्योंकि ग्रास को भी पानी चाहिए, ग्रास को भी मैन्योर चाहिए, ग्रास को भी हर वो चीज चाहिए जो उस क्रॉप को चाहिए। तो वो क्या करेगा? फाइट करेगा उस क्रॉप के साथ, और उस क्रॉप को जितने अमाउंट में आप दे सकते थे न्यूट्रिएंट्स वगैरह, उतने अमाउंट में क्रॉप तक नहीं पहुंचने देगा। तो हमारे लिए तो ये वेस्ट ऑफ रिसोर्सेज हो गया। इसलिए हम क्या करेंगे, ऐसे जो अनवांटेड प्लांट्स हैं उन अनवांटेड प्लांट्स को निकाल देंगे। तो उनको निकालना ही क्या कहलाता है? Removing the weeds. तो weeds are the undesirable plants that may grow naturally along with the crop. Weeds compete with the crops by absorbing all the water, nutrients and space and light. इसको रिमूव करने के कई सारे नेचुरल और वैसे अननेचुरल मेथड होते हैं, जैसे मैनुअल रिमूवलिंग हो गया, जैसे कि कुछ केमिकल्स होते हैं जिनका छिड़काव करते ही ये वीड्स जो है खत्म हो जाते हैं। ठीक है, तो मैनुअली रिमूव भी कर सकते हैं, कुछ वीडिसाइड्स भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं जिनको बोलते हैं हम केमिकल्स, जिनका इस्तेमाल करके हम वीड्स को खत्म कर सकते हैं। बट वो केमिकल मेथड्स का यूज करने से क्या होता है, हमारी क्रॉप पर भी कुछ नेगेटिव इंपैक्ट आता है। तो क्रॉप की जो ग्रोथ हो सकती है, क्योंकि दोनों है तो प्लांट, एक प्लांट को किल करने के लिए कोई केमिकल आप ला रहे हो तो उतना ही, उतना नहीं सही, लेकिन उससे थोड़ा कम तो असर हमारी क्रॉप पर भी उनका होता है। फिर स्टेज आती है हमारी हार्वेस्टिंग की। अब फसल जो है बिल्कुल, क्रॉप जो है बिल्कुल पक्के तैयार हो चुकी है, अब उसको हार्वेस्ट करना है। हार्वेस्ट मतलब उसको खेत से निकालकर घर में लाना है, उसमें से सीड्स निकाल लेने हैं। तो हार्वेस्टिंग के दो मेथड है, एक तो मैनुअल है, एक मशीनिंग मशीन के द्वारा हार्वेस्टिंग है। आप सब लोग जानते हैं मैनुअल हार्वेस्टिंग में हम सब लोग हाथों से अपना मैनुअली हार्वेस्ट करते हैं, और आजकल तो मशीन की हेल्प से बहुत तुरंत हो जाता है। फिर होता है थ्रेशिंग। थ्रेशिंग का मतलब क्या है कि आप फसल को काट के ले तो आ गए, लेकिन उसमें से सीड अलग नहीं कर पाए। तो सीड अलग करने का जो मेथड होता है वो होता है थ्रेशिंग। लेकिन आजकल जो मशीनें आ रही हैं वो मशीन उसको बोलते हैं अपन कंबाइन। कंबाइन का मतलब होता है कि ये उसको हार्वेस्ट भी करेगी, यानी उस फसल को खेत से काट भी देगी और काटने के साथ साथ उसमें से सीड को अलग भी कर देगी, दोनों काम करेगी। तो ये जो मशीनें थ्रेसिंग का काम करती हैं। पहले लोग मैनुअली थ्रेसिंग करते थे, हाथों से ऐसे पीट पीट कर उसमें से सीड निकालते थे। अभी जो है सारा का सारा काम ऑटोमेटिक और एक ही मशीन से होने लगा। विनोइंग एक प्रोसेस है। विनोइंग का प्रोसेस का मतलब है कि सीड के साथ जो कुछ कचरा हो जाता है, उसकी डस्ट हो जाती है, उसके हस्क हो जाते हैं, उन हस्क को अलग करना, सीड सीड को बिल्कुल प्योर एकदम फिल्टर्ड सीड को निकालना जिसके अंदर किसी प्रकार की कोई इंप्योरिटी ना हो। तो उन इंप्योरिटीज को अलग करने का जो प्रोसेस होता है that is known as winnowing. Winnowing is the process of separation of grain seeds from the chaff using the help of wind. Due to the wind, the lighter chaff flies away and the heavier grains fall down. आप जानते हैं क्योंकि हवा में उड़ जाती है हस्क और डस्ट वगैरह, तो बाकी जो ग्रेन बचता है वो ग्रेन जो है ड्रॉप हो जाता है। फाइनली जब फसल क्रॉप जो हमारी है वो सीड में कन्वर्ट हो चुकी है, अब उसका स्टोरेज हमारे लिए बड़ी बात है। तो स्टोरेज के लिए हम क्या करते हैं, स्टोरेज बहुत जरूरी होता है। तो storage of the grain is an important step in the agriculture. After harvesting step the ready grain are stored in the granaries, और कई सारे हमारे दूसरे तरीके होते हैं। ठीक है, ग्रेनरीज यहां पर सॉइल गलत लिखा हुआ है। ग्रेनरीज में हम उन ग्रेन्स को इकट्ठा कर लेते हैं, स्टोर कर लेते हैं। The grains have to be stored in a dry place that does not have a rodent और फंगल इन्फेस्टेशन। मतलब एक ऐसे स्टेशन पर या एक ऐसी जगह पर हम इनको स्टोर करेंगे जहां पर मॉइस्चर कंडीशन ना हो, क्योंकि मॉइस्ट कंडीशन में फंगल इंफेक्शंस होते हैं और अगर फंगल इंफेक्शंस इन सीड्स पर, इन क्रॉप्स पर पड़ जाते हैं तो ये इनको खराब कर सकते हैं, इनको डिग्रेड कर सकते हैं। तो granaries are the place where the freshly obtained food grains are stored. तो यानी ऐसे जगहों पर जहां पर स्टोर किए जाते हैं उनको ग्रेनरी बोलते हैं, आप सब लोग जानते हैं। Animal husbandry is the management and care of the farm animals for milk, egg और मीट। ऐसे ही जो एनिमल हस्बेंड्री जो होती है वो ये जो हमारे पूरी क्रॉप प्रोडक्शन में यूज होने वाले एनिमल्स है, जैसे कि बैल हो गए, ऐसे कि कई सारे और हो गए जिनको हम फार्म एक्टिविटीज में यूज करते हैं।
तो उन एनिमल्स के साथ उनका रख रखाव करना एनिमल हस्बेंड्री का पार्ट है। तो this is all about the chapter बच्चों। हमने इस चैप्टर में काफी अच्छे से ये समझ लिया है कि क्या क्रॉप होती है, क्रॉप को कैसे प्रोसेस किया जाता है फाइनल ईल्ड तक, ठीक है। तो इसी प्रकार अगर कॉन्सेप्ट विजुअलाइजेशन वाले वीडियो लेक्चर देखने हैं जिनमें आप बिल्कुल एनिमेशन के थ्रू कंप्लीटली अंडरस्टैंडिंग डेवलप कर सकते हैं, 5 layer of mentorship, 5 layer of doubt solving और इंडिया के बेस्ट ऑनलाइन, अ, वीडियो लेक्चर्स और ये सब आप लोगों को अगर चाहिए तो आप अभी भी समय है शौर्य और वज्र कोर्स के अंदर एनरोल कर सकते हैं। अगर आप क्लास 8th में सिर्फ पढ़ना चाहते हैं तो शौर्य कोर्स आपके लिए है, और अगर आप अभी से विजन रखते हैं कि मुझे जेई करना है या नीट करना है तो उसके लिए आपके पास वज्र कोर्स है। तो आज ही एक्सप्लोर करें और एनरोल करें। और ये वीडियो आप जिस चैनल पर देख रहे हैं इस चैनल पर बहुत महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन डेली का डेली आती रहती है, ऐसे वीडियोस और आते रहेंगे, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और मिलते हैं अपन अगले वीडियो में। Thank you, bye bye.